एक काफी इंपॉर्टेंट अपडेट आप सभी के लिए, और वो ये है कि पार्लियामेंट्री बोर्ड ने पिच किया है कि हम जो मोनोपोली एंजॉय किया जाता है सीए इंस्टीट्यूट के द्वारा उसको खत्म कर देंगे। मतलब क्या, वो कहना ये चाह रहा है कि parliamentary body is thinking to set up a new accounting body, और ये new accounting body is gonna be on a similar lines like I M, IITs. उसी प्रकार से ये इंस्टीट्यूट ऑफ अकाउंटिंग के नाम से एक नई अकाउंटिंग बॉडी बनाने का सोच रहे हैं। दैट मींस उनका आप अगर आर्टिकल पढ़ोगे जो यहाँ पे मैंने लगाया है, ध्यान से आप पढ़िए, उनके आर्टिकल में उन्होंने कहा है कि हम जो भी मोनोपोली ये लोग ने एंजॉय किया है, इन्होंने कंपनी सेक्रेटरीज ने, चार्टर्ड अकाउंटेंट्स ने और सीएमएस ने, उस मोनोपोली को हम खत्म करना चाहते हैं, उस मोनोपोली और पावर को हम कम करना चाहते हैं। अब उसका रीजन क्या है? उसका रीजन उन्होंने ये दिया गया है कि हमें जो स्कोप है क्वालिटी का उसको बढ़ाना है, और दूसरा जो कॉम्पिटेंसीज है उस चीज को बढ़ाना है। और इसके लिए उन्होंने एक एग्जांपल दिया है कह के कि जो भी आप बड़ी-बड़ी कंट्रीज देखेंगे, आइदर it's UK, US, Canada, वहां पे एक अकाउंटिंग बॉडी पूरे सिस्टम को, पूरी कंट्री को रूल नहीं करती। बट यहां पे अगर आप देखते हैं तो specifically institute of chartered accountants पूरे कंट्रीज को, पूरे रेगुलेटरी को मॉनिटर करती है। अब हम ये चाहते हैं कि ट्रांसपेरेंसी आए, हम ये चाहते हैं कि क्वालिटी इंप्रूव हो, हम ये चाहते हैं कि कॉम्पिटेंसीज अच्छी हो, और इस वजह से, इस वजह से पार्लियामेंट ने कहा है कि भैया हम एक नया अकाउंटिंग बॉडी बनाने वाले हैं। अब आप मुझे लिख के बताइए कि इससे CA Community में कितना इंपैक्ट होगा, मुझे नहीं पता। आप बताइए कमेंट सेक्शन में लिख के कि क्या ये मूव जो पार्लियामेंट के द्वारा लिया गया है वो अच्छा है, और अगर अच्छा है तो क्यों अच्छा है जरूर बताइए, और बुरा है तो क्यों है जरूर बताइए। और गाइस अगर आपको इस प्रकार के बहुत इंपॉर्टेंट अपडेट्स जानने हैं तो आप इस चैनल को फटाफट सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इस चैनल पे मैं बहुत सारी ऐसी चीजें बताता हूं, right from a job placements, interview preparations, updates relating to the ICAI, motivation and risk management. तो आप फटाफट इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और गाइस आप टेंशन मत लीजिए, अभी तो इस, इस चीज को आने में काफी टाइम है। देखते हैं कि क्या नेक्स्ट रिप्लाई होता है इंस्टीट्यूट का पार्लियामेंट के लिए। Till then bye bye, take care, stay safe and bye bye.